धन धन सत्गुरू तेरा ही आसरा सन 1922 की बात है सर्दी की शिरुवात थी मैं अपने सत्गुरू पर्म पूजनियम पर्म पिता शासत नाम सेंग जी महराज की दया मेहर से देरा सच्चा सवदा बरनामा यूपी में सेवा करने गया हुआ था हम कई मिस्त्री आश्रम के नए बने कमरों की जोडियां बनाने की सेवा कर रहे थे सुभा के समय पर्म पिता जी तेरा वास से सीधे हमारे पास आ गए पूजया पिता जी ने और किसी मिस्त्री से कोई बात नहीं की मेरे पास आते ही फरमाया तरसेम बेटा तूँ घर चला जा तैनू छुट्टी है भाई मैं गुनागार मालक सत्गुरू की रमजों को क्या जानता था के मेरे पिता जी का मुगगा में एक्सिडेंट हो गया है मैंने कहा के पिता जी अगर मैं घर चला गया तो हमारे घर वाले मेरा विवा कर देंगे मैं देरे में रहकर सेवा ही करना चाहता हूं इसलिए मेरा घर जाने को दिल नहीं करता तो पूजनिया पर्म पिता जी यह कहकर चले गए के देख लै भाई जो काम हमने सवा महीने का बकाया समझा था पिता जी ने हमसे एक हबते में सेवा करवा कर हमें छुट्टी कर दी तथा मुझे दिली तक अपने साथ ही ले आए सुभा के चार बजे थे सेवा समिती वालों ने मुझे एक चौक में उतार दिया केवल उस चरास्ते में ही रोशनी थी बाकी चारों तर्फ अंधेरा था पिता जी ने गाड़ी रोक कर इशारे से मुझे अपने पास बुलाया वै कहा बेटा तैनु पता है हुण किदर जाना है मुझसे ये भी ना बोला गया के पिता जी आप जी की मिहर से चला जाऊंगा फेर पूजनिय पर्म पिता जी ने फरमाया चंगा बेटा थ्री वीलर आवेगा ओसू पर चड़ जावी दो तीन मेंटों के बाद थ्री वीलर आया मैं उस पर चड़ कर बस स्टेंड से रिक्षा लेकर रेलवे स्टेशन पहुँच गया बशिंडा की तरफ गाड़ी छे बीस पर चलनी थी सुबा के पांच बजे थे टिक्ट खिड की अभी बंद थी मैं पहली दफा दिली गया था मैं आगे स्टेशन देखने चला गया जब मैं वापिस आया तो चेकर टिक्टे चेक कर रहे थे उन्होंने कोछ बगाएर टिक्ट वाले लोग बिठा भी रखे थे जब मैं वहां से निकलने लगा तो मुझसे भी टिक्ट मांगी मैंने कहा कि मैं तो देरा सच्चा सवदा बरनामा से आया हूँ उन्होंने मुझे भी बगाएर केक्ट वालों में बिठा लिया मैं घबरा गया कि अपने तो वैसे ही फंस गए अब यहां से कौन निकालेगा यहां कोई जान पहचान भी नहीं है उसी समय रेलवे ड्रेस में एक आदमी मेरे सामने आया उसने मेरी दाई बाजू पकड़ कर उपर की तरफ इशारा किया मैं खड़ा हो गया वै मुझे चेकर के पास ले जाकर कहने लगा के यह तो मेरे साथ बंबे वाली ट्रेन से आया है इसकी जेब कट गई तो चेकर कहने लगा के जाओ वै मेरी बाजू पकड़े पकड़ाए बाहर आ गया तथा कहने लगा के कहा जाना है मैंने कहा बठिंटा जाना है वै मुझे बठिंटा वाली टेक्ट खिड़की के पास ले जाकर कहने लगा के टेक्ट यहां से मिलेगी मेरे मन में ख्याल आया के मुझे दिल्ली में कोई जानता नहीं यह आदमी मुझे चाय पानी मांगेगा मैंने कहा के मैं पिशाव कर आऊं मेरे पैर उठाने की देर थी के वै आजनबी अद्रिश्य हो गया मेरी हरानी वै खुशी की कोई सीमा नहीं रही फिर मुझे ख्याल आया के यह तो मेरे सत्गुरू पर्म पिताजी थे जिन्होंने जहां पर भी मेरी लाज रखी मैंने सुना था के सत्गुरू अपने शिशा की इस तरह संभाल करता है जैसे छोटे बच्चे की मां यह बात मैंने आज देख ली थी मैंने अपने सत्गुरू पूजनिय पर्म पिताजी का लाख लाख धन्याबाद किया जब मैं घर पहुंचा तो मुझे पता चला के मेरे बापुजी का एक्सिडेंट हो गया था जो के घट घट वे पट पट की जानने वाले पूजनिय पर्म पिताजी ने उसी दन ही मुझे बरनामा यूपी दरवार से घर जाने की आग्या दे दी थी मेरे बापुजी पैंटर से सत्र वर्ष की आयू के थे जिनका कूला तूट गया था इस आयू में कूला बंधना बहुत मुश्किल था परांतू पर्म पिताजी की दया द्रेश्टी तो एक्सिडेंट होने के तुरंत बाद हो गयी थी जब मुझे घर जाने की आग्या दी थी पूजनिया पर्म पिताजी की दया मेहर से मेरे बापुजी बहुत जल्दी ठीक हो गये थे बाद में भी वे एक नौजवान आदमी की तरह काम कर सकते थे वे करते रहे थे कोई नहीं कह सकता था के उनका कभी कूला टूटा होगा मैं अपने सत्गुरू पर्म पिताजी के परुपकारों का बदला नहीं चुका सकता मेरी पर्म पूजनिय पर्म पिताजी के परकट सब रूप पर्म पूजनिय संत डॉक्टर गुर्मीत राम रहीम सिंग जी इंसां के चरणों में यही विनती है के मेरी ओढ़ अपने पवित्तर चरणों में निभा देना जी धन धन सत्गुरू तेरा ही आश्रा झाल